गाजीपूर से किरण नाइवरिष्ट पत्रकार की रिपोर्ट शराब के नशे में हुई हत्या योवक की पीद कर हत्या, फुलिसक अपतान राम बदन सिंध में खुद पहुँचे मौकी पर गाजीपूर, होली के जशन के बीच बीती रात एक योवक की मार पीद कर हत्या किये जाने का मामला सामने आया है फुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीज दिया है वही दो आरोपियों को गिरफतार करने का दावा भी किया जा रहा है घटना की सूचना मिलने पर पुलिस कप्तान राम बदन सिंग ने खुद मौके पर पहुँच कर मामले की जानकारी लिए उन्होंने बताया कि सदर कोत्वाली थानक शेत्र के बैपोर देवकली गाउं में राहूं बिम बाइस वर्ष को कुछ लोगोंने मारपीत का मौत की घात उतार दिया सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुँच गई शब को कबजे में लेकर पोस्टमाटम के लिए घे जा गया शेहर कोत्वाल विमलेश मौया ने बताया कि मामले के दो आरोपियों को गिरपतार कर लिया गया है आगे की कार्यवाही की जा रही है उन्होंने आशनका जताई की वोही के जश्न में शराब सेवन के बाद हुए जगड़े के दोरान यह वारदात घटित हुई है फिलहाल मामले की तफ्पीश की जा रही है शब के पोस्टमाटम रिपोर्ट आने का इंतजार किया जा रहा है वोही गाउ में संसनी फैली हुई है हरवा ने डेविशे के लिक दो है है रहा है जो क्यों युफरा जाज़ा बादी को बदा आने की जाज़ा आने की जाज़ा है